Hello everyone, my name is Aditi Chaudhary. Welcome to my channel. अक्सर हमें अपनी डेली लाइफ में ऐसे Sentences बोलने की ज़रूरत पड़ती है जैसे मेरी उससे बोलचाल नहीं है, उन दोनों की आपस में बोलचाल नहीं थी, हमारी सालों से उनसे बोलचाल बंद है, मुझे नहीं पता था कि तुम्हारी उससे बोलचाल बंद है। ऐसे हिंदी के Sentences जिनमें हम किसी की किसी से बोलचाल बंद या फिर ना होने के बारे में बात करते हैं, इनको english में बोलने के लिए हम not on speaking terms with someone इस फ्रेज का यूज़ करते हैं, जिसका मतलब होता है किसी से बोलचाल बंद होना या फिर किसी से बोलचाल ना होना। इस फ्रेज का यूज़ मेनली नेगेटिव सेंस में किया जाता है। इसको लेकर Sentences बनाने का रूल देखते हैं। इसके रूल में सबसे पहले सब्जेक्ट आता है, सब्जेक्ट के बाद सब्जेक्ट और टेंस के अकॉर्डिंग हेल्पिंग वर्ब आती है, इसके बाद not on speaking terms with आता है और लास्ट में नाउन या प्रोनाउन, इन दोनों में से कोई एक आता है। अगर किसी का नाम ले रहे हैं तो नाउन आएगा और अगर नाम नहीं ले रहे हैं तो प्रोनाउन आएगा, जैसे कि me, you, him, her, us, them. चलिए अब कुछ एग्जाम्पल्स देखते हैं जिससे आपको इसका मतलब पूरी तरह से समझ में आ जाए। मेरी उससे बोलचाल नहीं है या फिर मेरी उससे बोलचाल बंद है। I am not on speaking terms with him. I am not on speaking terms with him. उन दोनों की आपस में बोलचाल नहीं थी। They both were not on speaking terms with each other. They both were not on speaking terms with each other. हमारी उससे सालों से बोलचाल बंद है। We are not on speaking terms with him for years. We are not on speaking terms with him for years. मुझे नहीं पता था कि तुम्हारी उससे बोलचाल बंद है। I didn't know that you were not on speaking terms with her. I didn't know that you were not on speaking terms with her. उसकी अपने परिवार से बोलचाल बंद थी। He was not on speaking terms with his family. He was not on speaking terms with his family. मेरी अपने सारे दोस्तों से बोलचाल है। I am on speaking terms with all my friends. I am on speaking terms with all my friends. क्या तुम्हारी उससे बोलचाल नहीं है? Are you not on speaking terms with him? Are you not on speaking terms with him? क्या उसकी तुमसे बोलचाल है? Is she on speaking terms with you? Is she on speaking terms with you? तुम्हारी उनसे बोलचाल क्यों नहीं थी? Why were you not on speaking terms with them?
Why were you not on speaking terms with them? अब एक सेंटेंस आपके लिए, उसकी अपने भाई से बोलचाल नहीं है या फिर उसकी अपने भाई से बोलचाल बंद है, इसको हम english में कैसे बोलेंगे ये आप मुझे कमेंट्स में बताइए। आज की वीडियो में इतना ही। अगर आपने इससे कुछ सीखा है तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए and make sure you press the bell icon right next to the subscribe button so that you get notified whenever I post new videos. अब हम मिलेंगे नए वीडियो में एक नए लेसन के साथ। तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।